ये हमारा जो candlestick pattern है हैंगिंग मैन, ये हमारा बेरिश candlestick pattern है। लेकिन अगर candle psychology से देखें तो इसमें बायर्स एक्टिव हैं, यानी कि ये बुलिश candlestick pattern है। जय श्री राम दोस्तों, आज की एक और लर्निंग वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग candle psychology को समझेंगे कि candle psychology क्या होता है। जैसे ये छह candlestick pattern है, आप में से बहुत सारे लोग ये candlestick pattern को देखकर ये समझते होंगे कि ये तीन candlestick pattern बुलिश है और ये तीन candlestick pattern बेयरिश है। या ये जब candlestick pattern बनता है तो आप ग्रीन और रेड देखकर ये समझ जाते हैं कि ये बुलिश कैंडल है और ये बेयरिश कैंडल है, पर नहीं। अगर हम candle psychology से देखें तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ। देखिए, candle psychology हमें बताता है कि इस कैंडल में कौन एक्टिव है, बायर्स एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है। ठीक है, तो अगर ये चीज़ आप समझ जाते हैं तो ट्रेड लेने में आसानी होगी और पता भी कर पाएंगे कि इस कैंडल में कौन एक्टिव है, बायर्स एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है। तो चलिए एक एक करके सारे candlestick pattern को समझते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा candlestick pattern आता है वो है इन्वर्टेड हैमर। अगर ये candlestick pattern को देखें तो ये हमारा बुलिश candlestick pattern है, पर इस candlestick pattern को हम candle psychology के हिसाब से देखते हैं कि इस कैंडल में कौन एक्टिव है, बायर्स एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है। तो ये ग्रीन कलर का कैंडल है तो ये ओपन कहाँ होगा, नीचे ये ओपन होगा, यानी कि यहाँ पर ये ओपन हुआ। ओपन होने के बाद यहाँ से बायर्स एक्टिव होना शुरू हुए। जब बायर्स एक्टिव होना शुरू हुए तो प्राइस को ऊपर लेकर गए और उन्होंने हाई लगाया। जब हाई लगाया तो वहां से सेलर्स एक्टिव होना शुरू हुए। जब वहां से सेलर्स एक्टिव होना शुरू हुए तो उन्होंने प्राइस को नीचे लेकर आया और जहां ओपन हुआ था उसके कुछ पॉइंट ऊपर ही उन्होंने क्लोज दिया। तो इस कैंडल में कौन एक्टिव है, सेलर्स एक्टिव है। क्यों? क्योंकि इस प्राइस को बायर्स ऊपर तो लेकर गए पर उन्होंने ऊपर क्लोज नहीं दिया, वहां हाई लगाया और हाई लगाने के बाद वहां से सेलर्स एक्टिव होना शुरू हुए और जब सेलर्स एक्टिव होना शुरू हुए प्राइस को नीचे लेकर आए और नीचे आकर क्लोज दिए। तो इस कैंडल में सेलर्स एक्टिव है। नेक्स्ट कैंडल है हमारा हैमर। ये ग्रीन कलर का है तो ओपन कहाँ होगा, नीचे। तो नीचे ये यहाँ पर ओपन हुआ। ओपन होने के बाद सेलर्स ने इस प्राइस को नीचे लेकर आए। जब सेलर्स इस प्राइस को नीचे लेकर आए तो उन्होंने लो लगाया। लो लगाने के बाद यहाँ से फिर बायर्स एक्टिव होना शुरू हुए। जब बायर्स एक्टिव होना शुरू हुए तो इस प्राइस को ऊपर लेकर गए और जहां ओपन हुआ था उसके कुछ पॉइंट ऊपर जाकर इन्होंने क्लोज दिया। तो इस कैंडल में कौन एक्टिव है, बायर्स एक्टिव है। बायर्स क्यों एक्टिव है? क्योंकि जहां ये ओपन हुआ, ओपन होने के बाद वहां से सेलर्स प्राइस को नीचे लेकर आए पर नीचे इन्होंने क्लोज नहीं दिया, वहां से फिर बायर्स एक्टिव होना शुरू हुए और उस प्राइस को ऊपर ले जाकर क्लोज दिए। तो इस कैंडल में हर पॉइंट पर बायर्स एक्टिव है। नेक्स्ट है ड्रैगन फ्लाई डोजी। ये आपको ब्लैक कलर का भी दिख सकता है और ग्रीन या रेड भी दिख सकता है।
ठीक है, तो इस कैंडल में देखते हैं कि इस कैंडल में कौन एक्टिव है, बायर्स एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है। तो ब्लैक कलर का है तो जहां ये ओपन हुआ है वहीं पर क्लोज हुआ है। ठीक है, तो ये ओपन जहां हुआ है वहां से सेलर्स क्या किए हैं, इस प्राइस को नीचे लेकर आए हैं। ठीक है, जब नीचे लेकर आए तो इन्होंने यहाँ लो लगाया। लो लगाने के बाद यहाँ से फिर बायर्स एक्टिव होना शुरू हुए और प्राइस को ऊपर लेकर गए। ठीक है, जब ये ऊपर लेकर गए बायर्स तो जहाँ ओपन हुआ था वहीं पर इन्होंने क्लोज दिया, इसलिए ये कैंडल ब्लैक कलर का है। ये ग्रीन या रेड तभी हो सकता था जब ये ओपन के, जहाँ ये कैंडल ओपन हुआ था उसके कुछ पॉइंट ऊपर या कुछ पॉइंट नीचे अगर क्लोज होता तब ये ग्रीन या रेड आपको देखने को मिलता, लेकिन ये जहाँ ओपन हुआ था वहीं पर क्लोज हुआ है, इसलिए ये कैंडल आपको ब्लैक कलर में देखने को मिल रहा है। इसके बाद हमारा है नेक्स्ट कैंडल हैंगिंग मैन। तो ये रेड कलर का कैंडल है, तो ये ओपन कहाँ हुआ, ऊपर में ये ओपन हुआ। ओपन होने के बाद सेलर्स ने इस प्राइस को नीचे लेकर आए। ठीक है, नीचे ले आने के बाद उन्होंने लो लगाया। लो लगाने के बाद वहां से बायर्स एक्टिव होना शुरू हुए और जब बायर्स एक्टिव होना शुरू हुए तो प्राइस को ऊपर लेकर गए और जहां ओपन हुआ था उसके कुछ पॉइंट नीचे इन्होंने क्लोज दिया, यानी इस कैंडल में बायर्स एक्टिव है अगर candle psychology के हिसाब से देखें तो। लेकिन अगर candlestick pattern से देखें तो इस, ये हमारा जो candlestick पैटर्न है हैंगिंग मैन, ये हमारा बेरिश candlestick पैटर्न है। लेकिन अगर candle psychology से देखें तो इसमें बायर्स एक्टिव है, यानी कि ये बुलिश candlestick पैटर्न है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आता है शूटिंग स्टार। तो ये रेड कलर का कैंडल है, तो ये ओपन कहाँ हुआ, ऊपर में ओपन हुआ। ओपन होने के बाद यहाँ से बायर्स जो है वो प्राइस को ऊपर लेकर गए। ऊपर ले जाने के बाद वहाँ हाई लगाए। हाई लगाने के बाद वहाँ से सेलर्स एक्टिव होना शुरू हुए और जब सेलर्स एक्टिव होना शुरू हुए तो, तो वो इस प्राइस को नीचे लेकर आए। जब प्राइस को नीचे लेकर आए तो जहाँ ओपन हुआ था उसके कुछ पॉइंट नीचे इन्होंने आकर क्लोज दिया। तो इस कैंडल में सेलर्स एक्टिव है। क्यों? क्योंकि बायर्स इस प्राइस को ऊपर लेकर गए पर ऊपर उन्होंने क्लोज नहीं दिया। वहां से सेलर्स जब एक्टिव होना शुरू हुए तो वो प्राइस को नीचे लाकर क्लोज किए। तो इस कैंडल में सेलर्स एक्टिव है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो कैंडल है ग्रेव स्टोन डूजी। तो ये ब्लैक कलर का कैंडल है, यानी जहां ओपन हुआ है वहीं पर क्लोज भी हुआ है। तो ठीक है, तो जहां ये ओपन हुआ, ओपन होने के बाद यहाँ से बायर्स एक्टिव होना शुरू हुए, प्राइस को ऊपर लेकर गए। ठीक है, तो जब प्राइस वो ऊपर लेकर गए, ऊपर ले जाने के बाद उन्होंने हाई लगाया। जब वो उन्होंने हाई लगाया तो वहाँ से सेलर्स एक्टिव होना शुरू हुए और जब सेलर्स एक्टिव होना शुरू हुए तो वो प्राइस को नीचे लेकर आए और जहाँ ओपन हुआ था उसी पॉइंट पर आकर उन्होंने क्लोज दिए। यानी इस कैंडल में कौन एक्टिव है, तो सेलर्स एक्टिव है। ये ब्लैक कलर, रेड कलर या ग्रीन कलर का भी हो सकता है, जब ये ओपन के कुछ पॉइंट ऊपर या कुछ पॉइंट नीचे अगर क्लोज होता तो।
तो ये तीन कलर में आपको देखने को मिलता है, gravestone doji, green, red और ब्लैक कलर में। तो ये ब्लैक कलर का था, यानी कि जहां ओपन हुआ वहीं पर इन्होंने क्लोज दिया है। तो इस कैंडल में सेलर्स एक्टिव है, ठीक है। तो ये था हमारा छह कैंडलस्टिक पैटर्न। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा।